श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। मेरे पास बहुत मैसेजेस आ गए इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे भी कि भैया शमी का ऐसा कौन सा पत्ता है जिसे हम महादेव को चढ़ाएं और महादेव खुश हो जाएं। तो क्या आपको पता है कि अभी तक आप वो सारी गलतियां करते चले आए हो शमी पत्र के साथ में, जिसकी वजह से आपकी बरसों पुरानी कोई भी ऐसी मनोकामना जो अधूरी रह जा रही है। निन्यानवे परसेंट लोग ये गलतियां करते हैं, ठीक है ना। काफ़ी परेशान है कि भैया ये वाला पत्ता हम चढ़ाएं शमी का, या फिर ये वाला चढ़ाएं, या फिर जो उसमें छोटे वाले पत्ते होते हैं उसे चढ़ाएं, ठीक है ना। इसकी बात करेंगे। साथ ही साथ इस वीडियो में शमी के पेड़ की असली पहचान क्या है इसकी बात भी करेंगे। कुछ लोग अभी भी छुई मुई के पौधे की पूजा करते हैं जो कि उससे उनको कोई फायदा नहीं हो रहा, ठीक है ना। सबसे पहले हम लोग पहचान की बातें करते हैं, उसके बाद मैं बताऊंगा कि आपको कौन सा पत्ता महादेव को समर्पित करना चाहिए। यहां पे आपको दो तीन पत्ते दिखाऊंगा। सबसे पहला जो आपको पेड़ यहां पे दिख रहा है यही है असली शमी का पेड़। कौन सा असली शमी का पेड़ यही है। पहचान समझो, इसकी जो पत्तियां होती है ना बहुत बहुत ज़्यादा मुलायम नहीं होती है, हल्की सी टाइट होती हैं। और इसके जो फूल होते हैं ना, ये फूल आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देंगे। आगे का जो पोर्शन होगा हल्का सा येलोइश होता है और पीछे का जो पोर्शन होता है वो पिंक कलर में होता है। इसी तरीके से शमी के पेड़ में दूसरा एक सफेद कलर का आता है फूल, और वो सफेद कलर में भी आपको फूल की लंबाई इतनी ही नजर आने वाली है, ठीक है ना। शमी के पेड़ में थोड़े से कांटे भी लगे होते हैं। तीसरी पहचान शमी के पेड़ की ये होती है कि शमी के पेड़ में कांटे लगे होते हैं, उसके जो पत्ते होते हैं बहुत मुलायम नहीं होते, हल्के से टाइट से होते हैं और फूल उसका ऐसा होता है। ये तो हो गई शमी पेड़ की असली पहचान जिसकी पूजा हम लोग को करनी चाहिए। दूसरा, यहां पे एक पेड़ आपको और दिखाने जा रहा हूं, जो लोग बहुत गलतियां करते हैं, ये वही पेड़ है जो लोग पूजा कर रहे हैं आज के टाइम पे, और वो पेड़ का नाम है छुई मुई का पौधा। छुई मुई का जो पौधा होता है उसके पत्ते कभी टाइट नहीं होते, इस चीज का ध्यान रखिएगा। बहुत मुलायम, बहुत कोमल होते हैं। जैसे ही उन पत्तियों को आप टच करोगे, पूरा का पूरी पत्तियां उसकी क्या होती हैं, एकदम से सुकड़ करके छोटी सी हो जाती हैं, बिल्कुल आपस में खुली नहीं होती हैं, बंद हो जाती हैं। जैसे यहां पे देखो हो रहा है, छूते ही पत्तियां क्या हो रही हैं, मुरझा जा रही हैं। ये एक अलग सा एक तरीके का कह सकते हो पहचान होती है छुई मुई के पौधे की। दूसरी जो पहचान है छुई मुई के पौधे की, उसके जो फूल होते हैं बिल्कुल छोटे से होते हैं, होते तो ये भी पिंक कलर के हैं बट ये बहुत छोटे से होते हैं, इनके आगे कोई भी पीले कलर का कोई भी चीज नहीं लगा होता, जिससे आप आसानी से पहचान सकते हो कि ये कौन सा पौधा है, छुई मुई का पौधा होता है, ठीक है ना। समझ में आपको शमी पेड़ कैसे होते हैं, छुई मुई का पौधा कैसा होता है ना। अब यहां पे बात कर लेते हैं तीसरी चीज कि भैया ये आप बता दो कि हमें शमी के पेड़ की कौन सी पत्ती को चढ़ाना चाहिए जिससे महादेव खुश हो जाए, है ना। देखो, मैंने आपको एक बात हमेशा बता रखी है कि महादेव को कभी भी कोई भी चीज़ खंडित नहीं चढ़ाया जाता। मैंने आपको बताया है ना, चाहे आप मूंग के दाने चढ़ाओ, चाहे आप चावल के दाने चढ़ाओ, चाहे आप कुछ भी ऐसा चढ़ाते हो महादेव को, इवन बेलपत्र भी चढ़ाते हो, कहीं से भी खंडित कोई भी चीज़ टूटी हुई नहीं होनी चाहिए। तो ये आपने कैसे सोच लिया कि महादेव को जब हम शमी का पत्ता समर्पित कर रहे हैं तो तोड़ के चढ़ाएंगे। महादेव को चढ़ाने के लिए पूरा यहां से उठा करके और ये पूरा का पूरा एक पत्ता आपको समर्पित करना है। जरूरी नहीं है कि 10 चढ़ाओ, 15 चढ़ाओ, 50 चढ़ाओ, एक ही पत्ता चढ़ाओ लेकिन पूरा चढ़ाओ। चाहे मैं बेलपत्र की बातें कर रहा हूं, चाहे मैं शमी पेड़ की बातें कर रहा हूं, एक ही बेलपत्र चढ़ाओ लेकिन कहीं से कटा पिटा ना हो। एक ही शमी पत्र चढ़ाओ लेकिन वो कहीं से भी खंडित ना हो, टूटा हुआ ना हो, पूरा का पूरा पत्ता हमें चढ़ाना चाहिए। अगर इनमें से मान लीजिए कि ये वाला पोर्शन आप तोड़ करके चढ़ा देते हो तो इससे क्या होता है, इसका मतलब आपने खंडित पत्ता चढ़ा दिया महादेव को और ये चीजें नहीं मानी जाती हैं। इसलिए महादेव को समर्पित करने के लिए ये पूरा का पूरा एक पत्ता इस तरीके से शमी का हमें चढ़ाना चाहिए, जिससे हमारी बरसों पुरानी सारी मनोकामना पूरी हो जाती है। तो आप बार-बार आपको एक ही चीज को नहीं बताऊंगा, मैंने कोशिश की है आपको समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, कुछ पूछना है नहीं समझ में आया नीचे कमेंट सेक्शन में पूछें, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इस वीडियो को शेयर करिएगा। बाकी मेरे जितने भी भाई बहन आवाज मेरी पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।